हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवम diploma trends के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। और आज हम केमिकल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक टॉपिक रेयन के बारे में अध्ययन करते हैं कि रेयन होता क्या है, उसके मैन्युफैक्चर कैसे करते हैं और उसके उपयोग क्या क्या हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम हम जानते हैं कि रेयन होता क्या है। रेयन एक विशेष प्रकार का मानव निर्मित कपड़ा होता है जो इसकी निर्माण प्रक्रिया के कारण तकनीकी रूप से एक सेमी सिंथेटिक कपड़े माने जाते हैं। यह एक बहुमुखी फाइबर है जो प्राकृतिक वस्त्रों की बनावट और उपस्थिति जैसे कपास, रेशम और ऊन को लेने के लिए कई तरीकों से उत्पादित किया जा सकता है। आइए फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि रेयन के मैन्युफैक्चर कैसे करते हैं। रेयन विभिन्न रूपों में आता है, जिनमें से प्रत्येक की अपनी उत्पादन विधि है। रेयन का सबसे आम प्रकार विस्कोस के रूप में माना जाता है। विस्कोस के निर्माण में पहला कदम, जिसे नियमित रेयन के रूप में भी माना जाता है, सेलुलोज प्राप्त करना है, जो एक प्रकार का प्लांट फाइबर है। निर्माता तक का लाई का उपयोग करते हैं जब तक कि यह घुल ना जाए। यह प्रक्रिया एक पदार्थ बनाती है जिसे अतिरिक्त तरल पदार्थ को खत्म करने के लिए विशेष उपकरणों के माध्यम से निचोड़ा जाना चाहिए। पीछे छोड़ी गई सामग्री को छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है, जिसे सफ़ेद टुकड़े के रूप में जाना जाता है और हवा में सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। प्रोड्यूसर्स तक सफ़ेद क्रम को कार्बन डाइसल्फाइड एक गैर ध्रुवीय रासायनिक विलायक के साथ मिलाते हैं। विलायक श्वेत क्रम को पीले क्रम में परिवर्तित करता है, जिसे सेलुलोज जैंथेट भी कहा जाता है। कुछ समय के लिए सेट होने के लिए छोड़े जाने के बाद पीले रंग के टुकड़ों को फिल्टर किया जाता है और किसी भी अतिरिक्त हवा को सामग्री से हटा दिया जाता है। अंतिम विनिर्माण चरणों में शामिल है एक एसिड स्नान, एक स्ट्रेचिंग प्रक्रिया और एक सफाई धोने। इन सभी चरणों के बाद नियमित रेयन कई अनुप्रयोगों की कटौती और उपयोग के लिए तैयार हो जाते हैं। आइए हम जानते हैं कि रेयन के उपयोग क्या-क्या हैं। रेयन का प्राथमिक उद्योग कपड़ा उद्योग में है। इस सामग्री का उपयोग आमतौर पर हल्के कपड़े बनाने के लिए किया जाता है, जो कम लागत और देखभाल करने में भी आसान होते हैं।
कुछ निर्माताओं ने अपने सेलुलोज को मूल स्रोत के रूप में बांस का उपयोग किया है। रेयन का वाहन के टायरों में एक प्राथमिक घटक के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसके परिणामस्वरूप ऐसे उत्पाद होते हैं जो नायलॉन टायरों से कम महंगे होते हैं। फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you friends, thank you आपका।